भागलपूर में जीजा के भाई ने 6 साल तक साधी का जहासा देकर यूवती से बनाया साड़ेरिक संबन फिर कर ली दूसरे से साधी अब पिरिता लगारे ये दरबदर नयाय की गुहार दरसल या मामला भागलपूर के कमलपूर सौज़ोर थाना का है जहांके ससी रंजन की साधी 2015 में कादिर गंग नवादा में हुई थी जिसके बाद ससी रंजन के छोटे भाई देव परकास द्वारा पिरिता की दोस्ती हुई और बाद में दोनों के बीश सारेरिक संबन भी ब मिली तो वह सज़ोर थाने के सायोग से उसके घर पहुंची और थाने के गारी जाने के बाद उसके पिता द्वारा मेरे साथ मार पीट की गई जिसका आवेदन हम सज़ोर थाना में दे चुके हैं उसके बाद हमें लगातार जान से मारने की धंकी मिल रही है कल देव के करेंगे और और वह चुप चाप मिख्लेश सींग किसी और से शादी करवा दिया और अफदेश सींग उसका जी जा है और मिख्लेस इसके जीजा का भाई है और हम धमकी देता है कि तुमको जान से मार देंगे कुछ पुलीस, SP, DM सब मेरा पॉक्ट में रहता है, हम बालू का करुबार करते हैं, यही सब हमको बोलते रहता है। पांच साल से वो मेरे साथ था। और अभी वो चुप चाप किसी और से चोरी चुप के साधी कर लिया है। और वो फरार है, भी घर पे नहीं आया है अपनी वाइफ को लेकर। जा बोला था पूपेजर। बोला था शादी करेंगे हम लोगो का साधी हो और क्या। किसने दिन पहले अभाया हुआ वा था नौ तरीक को तो आज यहां पे आए उसमें उसका कभी अभी तक वो आरेस नहीं वा, तो हम यहांपय आए ऑफिस में बोलने के लिए सर को। क्या बोले कि अरेस्ट होगा मेरा कुछ नहीं करना है अब हम मेरा यहीं करना है कि हम पांच साल उसके साथ रहे ठीक है और हम अब किसी और से शादी नहीं करेंगे उसके साथ उसके साथ तो उसके साथ उसी तरह कर रिस्ता था तो अब हम करना मेरा करना है कि हम उसी के साथ रह तो हमको कोई फरक नहीं पड़ता अब मेरा कनाय पांच साल उसके रखने के वाद अगर कोई हम को मेरे से कौन साधी करेगा यह पुछना है हमको आज कहा है आज एस पी ऑफिस में हम आये थे इस पी साथ से मिलने के लिए क्या माम रफका अपराजीता देव परकास चेकरदर सिंग का बेटा है और उसका कमलपूर घर है और उसका जीजा है अबदेश सिंग मितले सिंग जो हमको बार बार बोल रहा है जान मार देंगे राश्ते में आते जाते हमको धमकी देते रहता हमेशा क्यों जान मार देंगे उठा लेंगे यह वो हमेशा बोलते रहता है, अपका घर कहा हो? मेरा घर हुआ नवादा, एसे ही खबरों के लिए करे से 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं, थैंक यू